नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों मैं जो मैच कवर करने वाले हैं Pakistan women's versus Ireland women's के बीच first T twenty I match है। डीप एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप इन्फो, दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है हमारा, वो भी आपको इसी वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके आपने शुरुआत करना, आपका एक लाइक हमें तो उत्साहित करता है कार्य करने के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो अपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ लिंक पे क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक वर्क ना करे तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाके सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। उन्नीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर होंगे, वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को अपने ज्वाइन करना। दोस्तों बात कर लेते हैं मैच की, तो मैच मॉर्निंग में सुबह दस बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा और दोस्तों ये मैच होने वाला है गद्दाफी स्टेडियम लाहौर के अंदर ये मैच खेला जाएगा। इस बात करें दोस्तों मैं एक विकेट की, तो यहाँ का जो विकेट होता है ओवरऑल बैलेंस होता है। हालांकि दोस्तों वुमेन्स मैचेस में ज़्यादा स्कोरिंग नहीं होती है, फिर भी यहाँ पे एक मजबूत टीम और एक कमजोर टीम का मैच है। यदि पाकिस्तान वुमेन्स की टीम पहले बैटिंग करेगी तो लोग निश्चित तौर में डेढ़ सौ के ऊपर ही स्कोर करेंगे। हालांकि दोस्तों यदि आयरलैंड वुमेन्स की टीम पहले बैटिंग करती है तो उन लोगों का हो सकता है एक सौ बीस के आसपास ही वो लोग स्कोर करें। तो यहाँ पे आपने एक मजबूत टीम और एक कमजोर टीम देख के टीम बनानी है, तो मजबूत टीम यानी पाकिस्तान वुमेन्स के सात प्लेयर आपकी टीम में इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोस्तों वुमेन्स मैचेस का यदि आप यहाँ पे वेन्यू स्टेट्स देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं। वुमेन्स के दोस्तों इस वेन्यू पे तीन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले गए हैं, यहाँ पे तीन के तीनों मैच बैटिंग फर्स्ट जीती है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे भी बांग्लादेश वुमेन्स की टीम पाकिस्तान के अंदर गई थी दो हज़ार उन्नीस में और तीन के तीनों मैच में दोस्तों पाकिस्तान वुमेन्स ने पहले बैटिंग करी हुई थी और सारे मैच वो जीती थी। तो यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट हो या सेकंड, पाकिस्तान यदि पहले बैटिंग करेगी तो वो मैच जीतेगी और यदि पाकिस्तान बाद में बैटिंग करेगी तो भी पाकिस्तान ही मैच जीतेगी। और बैटिंग सेकंड के यहाँ पे कोई रिकॉर्ड है नहीं। फर्स्ट इनिंग का दोस्तों जो एवरेज स्कोर यहाँ पे रहता है टी ट्वेंटी के वुमेन्स में वो एक सौ सैंतीस का है। हाईएस्ट टोटल पाकिस्तान वुमेन ने किया हुआ है एक सौ सड़सठ पे तीन, इसीलिए मैं कह रहा हूँ वो एक सौ पचास से एक सौ साठ तक स्कोरिंग करेंगे। और लोएस्ट टोटल बांग्लादेश वुमेन्स के नाम है जो कि एटी नाइन पे सिमट गई थी। दोस्तों यदि आप स्कोरिंग पैटर्न देखना चाहें तो देख सकते हैं, डेढ़ सौ से नीचे दो बार स्कोरिंग हुई है और एक सौ पचास से ऊपर एक बार स्कोरिंग हुई है। दोस्तों यदि तब दोनों टीमों का ICC T twenty I ranking से आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। पाकिस्तान वुमेन्स की जो टीम है ICC T twenty I ranking में छठवें पोजीशन पे है, वही दोस्तों आयरलैंड वुमेन्स की टीम दसवें पोजीशन पे है। तो कितना बड़ा फर्क नजर आ रहा है, तो इसीलिए सात चार का कॉम्बिनेशन मेरे हिसाब से ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एक आध जीएल में आप छः पाँच का कॉम्बिनेशन भी ट्राई कर सकते हैं। पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान वुमेन्स की, जो कि टी ट्वेंटी के अंदर दोस्तों इनका यही जो मैंने मेंशन किया हुआ है प्लेइंग इलेवन से स्टेट्स, ये बैटिंग ऑर्डर भी लगभग आपको यही देखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान वुमेन्स ने अभी जो लास्ट में अपनी सीरीज़ खेली थी टी ट्वेंटी I की, वो एशिया कप के अंदर खेली थी। तो एशिया कप में यही बैटिंग ऑर्डर टीम ने फॉलो किया था, तो लगभग आपको यही देखने को मिल सकता है। स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस टीम की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगी मुनीबा अली, उनके साथ ओपन करने आएंगी सिद्रा अमीन। बात करें दोस्तों मुनीबा की लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग भी यही करेंगी। अड़तीस टी ट्वेंटी मैच के अंदर चार सौ सत्तर रन है, चौदह का बैटिंग एवरेज है, ठीक ठाक से पिक है। एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करिएगा, सी बी सी भी बना सकते हो क्योंकि सामने कमजोर टीम है तो सामने वाली टीम के विकेट भी अच्छे खासे करेंगे, तो कीपिंग से भी अच्छा खासा पॉइंट देंगे और साथ में ओपन करेंगे। और अभी जो आयरलैंड के आयरलैंड वुमेन्स के अगेंस्ट जो ओडीआई सीरीज हुई थी वहाँ भी अच्छे फॉर्म में थी, तो मुनीबा अली कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे ऑप्शन रहेंगे। सिद्रा अमीन भी अच्छी बल्लेबाज हैं, बत्तीस टी ट्वेंटी मैच के अंदर साढ़े चार सौ करीब रन, सोलह का एवरेज है। बस इनके साथ ये कि सिर्फ बैटिंग से ही पॉइंट देंगे, यदि आउट हो जाएंगी तो फिर कहीं से पॉइंट नहीं देंगे, क्योंकि ना तो ये बॉलिंग करती हैं और ना ही ये कुछ कीपिंग वगैरह करती हैं, तो इसलिए ग्रैंड लीग में इनको सी बी सी करिएगा यदि आप करना चाहो। बिस्मा मारूफ की बात करें दोस्तों, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है तो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड बल्लेबाज, लेकिन बहुत स्लो खेलती हैं और टी ट्वेंटी की उतनी बढ़िया प्लेयर नहीं मानी जाती। अब देखिए एक सौ चौबीस टी ट्वेंटी मैच में पच्चीस सौ रन है, सत्ताईस के एवरेज है, लेकिन छत्तीस विकेट है, बॉलिंग अब नहीं करती हैं। आज से एक दो साल पहले जब शुरू शुरू में आई थी, चार पाँच साल पहले, तब बॉलिंग किया करती थी, लेकिन अभी एक लास्ट के एक दो साल से बॉलिंग नहीं कर रही। हालांकि अच्छी बल्लेबाज है, बैट फर्स्ट में जरूर ट्राई कर सकते हो, बैट सेकंड में छोड़ दीजिएगा। स्मॉल लीग में शायद आप ना भी ले पाओ, क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन में प्लेयर मेंशन है और ऑलराउंडर सेक्शन से आप सिर्फ चार ही प्लेयर ले सकते हैं, तो जीएल में जरूर रोटेट कर लीजिएगा। हालांकि बैट फर्स्ट हो तो आप स्मॉल लीग में भी ले सकते हो। टू डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगी Omaima Sohail, right hand batsman है ये, बॉलिंग एक आध दो बार जरूर करते हुए नजर आएंगे। अड़तीस टी ट्वेंटी मैच के अंदर तीन सौ बयासी रन, बारह के एवरेज और बारह विकेट इनके नाम है, ठीक ठाक से ऑलराउंडर रहने वाली हैं। निदा दार की बात करें दोस्तों, राइट हैंड बैट्समैन, सबसे एक्सपीरियंस खिलाड़ी बिस्मा मारूफ और निदा दार इस टीम के लिए हैं। एक सौ इक्कीस मैच के अंदर चौदह सौ अट्ठासी रन है, सत्रह की ओवर से एक सौ चौदह विकेट हैं। चार ओवर की आपको पूरी बॉलिंग करते हुए नजर आएंगी। साथ में दोस्तों नंबर पाँच के आसपास बैटिंग करेंगे। हिटिंग के लिए टीम इनको किसी भी समय प्रमोट भी कर देती है। अच्छी हिटर मानी जाती है टी ट्वेंटी में निदा दार, तो कैप्टनसी का बढ़िया ऑप्शन है, सेफ ऑप्शन है, क्योंकि चार ओवर की बॉलिंग करेंगे, यदि बैट फर्स्ट होगा तो रन भी बनाएंगी, क्योंकि हिटिंग के लिए ये ऊपर प्रमोट ही हो जाएंगी। तेरह चौदह ओवर के आसपास टीम इनको प्रमोट कर ही देती है। आलिया रियाज की बात करें, ये भी गजब के हिटर हैं, तो बैट फर्स्ट हो तो ले लीजिएगा। बॉलिंग ज़्यादा नहीं करती हैं, एक आध ओवर ही करती हैं। हाँ, बैटिंग से बैट फर्स्ट होगा तो हिटिंग के लिए निदा दार और आलिया रियाज प्रमोट होती रहती हैं, दोनों ही अच्छे हिटर हैं। बासठ मैच के अंदर सात सौ सात रन है और विकेट नाम मात्र सिर्फ सत्रह विकेट हैं। आयशा नसीम भी एक इनकी हिटर ही हैं, इनके पास तीन हिटर हैं, इनको टीम हमेशा अपने हिसाब से प्रमोट करती रहती है। ऊपर के जो टॉप चार हैं वो थोड़ा स्लो हैं। आयशा नसीम तेईस मैच में ढाई सौ करीब रन है, पंद्रह के एवरेज है, अच्छा स्ट्राइक रेट है इनका। फातिमा साना की बात करें, राइट हैंड मीडियम, पंद्रह मैच में बारह विकेट है और थोड़ा बहुत बल्ला भी चला सकती हैं, आपको तीन ओवर के आसपास बॉलिंग करते हुए दिखेंगी, तीन से चार ओवर, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। आइमा अनवर अनवर को भी ले सकते हो, उनतीस मैच में उनतीस विकेट, ये भी अच्छी बॉलर है। नासरा संधू तो अच्छे फॉर्म में दिख रही थी अभी रिसेंट में, जो आयरलैंड के अगेंस्ट उन्होंने वनडे मैचेस खेले और ओवरऑल टी ट्वेंटी में चौंतीस गेम में इकतीस विकेट इनके नाम है। सादिया के बाद लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स से भी है, इसके भी ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट हैं। दोस्तों स्क्वाड काफ़ी बड़ा है पाकिस्तान में, उसका सत्रह नंबर का इन्होंने स्क्वाड डिक्लेयर किया है। ये लोग शायद ना खेलें। एक प्लेयर है दोस्तों जवेरिया खान, इसकी वापसी हुई है काफ़ी टाइम बाद, ये टीम में वापसी कर रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त प्लेयर है और बिस्मा मारूफ के टाइम से ये भी खेल रहे हैं, लेकिन बीच में पता नहीं कहाँ गायब हो गई थी, कुछ इनका पता नहीं चल रहा था, लेकिन अभी इस सीजन स्क्वाड में है इस साल। देखते हैं मौका मिलता है प्लेइंग इलेवन में कि नहीं मिलता, क्योंकि मुश्किल लग रहा है प्लेइंग इलेवन में मौका मिलना, क्योंकि इनका प्लेइंग इलेवन सेटल नजर आ रहा है मुझे और लगभग यही आपको देखने को मिलेगा। बैटिंग ऑर्डर तो लगभग 99% में सेम यदि प्लेइंग इलेवन सेम रहा तो बैटिंग ऑर्डर भी सेम ही आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों बात करते हैं इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है आयरलैंड वुमेन्स की, लेकिन उससे पहले बता दूं जो फाइनल टीम आपको मिलेगा, फाइनल अपडेट मिलेगा, वो टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए, टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है। लिंक मिलेगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट टू पिन किया हुआ भी लिंक मिल जाएगा, तो आपने लिंक पे क्लिक करना है और तुरंत टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट फाइनल टीम वहीं पे आपको मिलने वाला है। डिस्क्रिप्शन में यदि आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो इंस्टाग्राम ट्विटर का भी लिंक मिलेगा, तो वहाँ पर भी फॉलो कर लेना। दोस्तों आयरलैंड वुमेन्स की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगी गैबी लुइस, इनके साथ ओपन करने आएंगी एमी हंटर। यदि हम गैबी लुइस की बात करें दोस्तों, राइट हैंड बैट्समैन है और डब्ल्यू बी बी एल भी खेलती हैं। इकसठ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में तेरह सौ करीब रन है, चौबीस का एवरेज है। बॉलिंग नहीं करती ज़्यादा, आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। अच्छी बल्लेबाज है, एकदम क्लास प्लेयर है, जब तक रहेंगी रन बनाती हैं। अपनी टीम में एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करिएगा। टी ट्वेंटी की बहुत अच्छी बल्लेबाज मानी जाती हैं। इनके साथ ओपन करने आएंगी एमी हंटर जो कि एवरेज बल्लेबाज हैं। राइट हैंड बैट्समैन, दस मैच में सिर्फ एक सौ उनतालीस रन आप छोड़ सकते हो, कुछ खास पिक नहीं रहेंगी। वन डाउन बैटिंग करते देखेंगे Orla Prendergast, right hand batsman, right hand medium. ये टी ट्वेंटी की एक बेहतरीन ऑलराउंडर है। ओडीआई में थोड़ा नीचे खेलती हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में वन डाउन बैटिंग करने आती हैं, प्लस लगभग अपने तीन ओवर की बॉलिंग करती हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन यदि आप इस टीम से किसी को बनाना चाहो तो बना सकते हो, क्योंकि दोस्तों ओरला प्रेंडरगास्ट का स्ट्राइक रेट भी बहुत अच्छा है वुमेन्स मैच के मुकाबले। सत्ताईस मैच में तीन सौ चौरासी रन, इक्कीस का इनका बैटिंग एवरेज है और चौदह विकेट है। तीन ओवर के आसपास बॉलिंग करेंगे, स्ट्राइक रेट भी अच्छा है तो रन भी बनाएंगी। वन डाउन बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। सीबीसी के बड़े ऑप्शन है। लॉरा डेलानी की बात करें, right hand batsman, right hand medium, ये भी बॉलिंग करेंगी दो तीन ओवर के आसपास और बैटिंग भी ठीक मतलब टू डाउन करेंगी, लेकिन स्ट्राइक रेट इनका थोड़ा सा स्लो रहता है। ओला प्रेंडरगास्ट की एज भी बहुत कम है, बीस साल के आसपास इनकी एज है और लॉरा डेलानी करीब तीस की हो गई, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है डेलानी। लेकिन प्रेंडरगास्ट आज की प्लेयर है और आजकल के जो नए नए प्लेयर्स आ रहे हैं वुमेंस के मैचेस में हो या फिर मेंस के मैचेस में हो, उनका स्ट्राइक रेट अच्छा रहता है। पहले के टाइम में उतना स्ट्राइक रेट नहीं रहता था, तो रखिएगा दोनों को। लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन आप यदि बनाना चाहते हो आयरलैंड वुमेन से तो फिर आप ओरला प्रेंडरगास्ट को ही ट्राई करिएगा। इमा रिचर्डसन थोड़ा बहुत बैटिंग कर सकती हैं, ओवर बॉलिंग करेंगे तीन ओवर के आसपास। उनसठ मैच में यहाँ पे सोलह की ओवर से पाँच सौ अठहत्तर रन और तिरपन विकेट इनके नाम है। स्टॉकेल अच्छा फिनिशर का काम करती हैं, लास्ट में आकर हिटिंग करती हैं, ठीक ठाक स्ट्राइक रेट है। सत्ताईस मैच में साढ़े तीन सौ के ऊपर रहने सोलह की एवरेज से। सोना कमांग भी एवरेज पिक हैं, हो सकता है ना भी खेले लेंगी, चांसेस आए हैं प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए नजर आएगी, क्योंकि लास्ट के जो तीन मैच आयरलैंड वुमेन्स ने खेले हैं तीनों मैच में खेली है तो खेलना चाहिए, लेकिन है तो एवरेज बल्लेबाज। इनके विकेट कीपर भी बहुत नीचे खेलती हैं तो इनका भी कुछ खास मतलब रहेगा नहीं, बारह का ही एवरेज है। हाँ, यहाँ पे एरन कैली को जरूर ले लीजिएगा, ये बहुत अच्छी ऑलराउंडर है। तेरह मैच में उनसठ ही रन है, लेकिन तेरह मैच के अंदर सोलह विकेट इसने चटकाए हैं, चार ओवर की पूरी बॉलिंग करेंगी और थोड़ा बल्ला भी चला लेती हैं। कारा मुराई लेग स्पिनर है, तेईस मैच में सत्तर विकेट से जीएल ट्राई करेगा। मिगुर को भी अपनी ग्रैंड लीग ट्राई करना है, नौ मैच में आठ विकेट है। बेंच में कुछ प्लेयर हैं, स्क्वाड दोस्तों इनका पंद्रह मेंबर का है और यहाँ पे लेह पॉल जो कि ओपन करती हैं वनडे मैच के अंदर, लेकिन दोस्तों टी ट्वेंटी में इनसे ओपन नहीं कराया जाता, बहुत स्लो खेलती हैं। टी ट्वेंटी के अंदर इनका अस्सी का स्ट्राइक रेट है, मतलब सौ बॉल में अस्सी रन बनाती हैं, कोई मतलब नहीं है। हाँ, जब भी टी ट्वेंटी में इनको खिलाया जाता है तो बतौर बॉलर खिलाया जाता है और ओडीआई के अंदर जब खेलती हैं तो बतौर बैटिंग ऑलराउंडर खेलती हैं। और ये लोग हैं, शायद ये लोग ना खेले, बेंच में ही रहेंगे। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस आप देख लीजिए, आयरलैंड वुमेन्स का expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए मैं आपको टीम भी दिखा दे रहा हूँ, लेकिन जो फाइनल टीम आपको मिलने वाला है, फाइनल अपडेट मिलेगा और टेलीग्राम पे मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करिए, तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाइए। अठारह हज़ार नौ सौ से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं, उन्नीस सौ के आस, उन्नीस हज़ार के आसपास लोग हैं। तो दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए टीम देख लेते हैं। दोस्तों बात करें टीम की तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं मुनीबा अली के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों मैंने आलिया रियाज को अपनी टीम में लिया हुआ है, यहाँ से सिद्रा अमीन मेरे पास है, यहाँ से गैबी ल्यूइस के लिया हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों मैंने नीदा दर को अपनी टीम में लिया हुआ है, यहाँ से लॉरा डेलानी मेरे पास है, ओल्डा पेंडरगास्ट से मैंने ओमैमा सोहल को लिया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन से नासरा संधू है, यहाँ से एक एली है, वैसे मैंने फातिमा सना को लिया हुआ है। कैप्टनसी की दोस्तों बात करें तो नीदा दर मेरी कैप्टन है। इनको कैप्टन करने का सिंपल सा रीजन ये होता है क्योंकि मिडिल ऑर्डर के अंदर बैटिंग करती हैं प्लस चार ओवर की पूरी बॉलिंग करती है, इसलिए कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन है। वाइस कैप्टन दोस्तों मैंने ऐसे मुनीबा अली को किया हुआ है क्योंकि ये ओपन करेंगी प्लस दोस्तों आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देके जाएंगे, ये मजबूत टीम की ओपनर है, पाकिस्तान की टीम मजबूत है, इसलिए मैंने इनको वीसी करा हुआ है। अब दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन यदि आप आयरलैंड में उनसे किसी को करना चाहो तो निश्चित तौर में ओरला पेंडरगास्ट को बना सकते हो, क्योंकि ये वन डाउन बैटिंग करेंगे प्लस ये भी आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग करते हुए नजर आएंगी। लॉरा डेलानी भी अच्छी ऑप्शन है, ग्रैंड लीग में सोहल अच्छी ऑप्शन है, पाकिस्तान के सारे बॉलर्स कैप्टन वाइस कैप्टन का अच्छे ऑप्शन रहेंगे, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बाकी अभी के लिए यही टीम है, अभी के लिए मैं भी इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने वाला हूँ, लेकिन दोस्तों फाइनल टीम नहीं है, आफ्टर टॉस इसमें थोड़ा बहुत अपडेट हो सकता है। तो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मस्ट है। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में पिन किया हुआ लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करिए और तुरंत टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए लास्ट मिनट अपडेट और फाइनल टीम के लिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा, और डिस्क्रिप्शन में आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको इंस्टाग्राम ट्विटर का लिंक मिलेगा, तो वहाँ पे भी आप मैं जरूर फॉलो कर लेना और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।